वेल्कम बेक नाजरीन हम बात कर रहे हैं इस वक्त एनरो पे और मेमो गेट पे और दोनों बातें बहुत इंपोर्टन्ट हैं पाकिस्तान के लिए क्योंकि इस वक्तान पूरा इसी के इस गेट घूम रहा है और अभी हमें जॉइंग किया है सब्दर इक्बाल साफ पीटी इनरो की एमियत और क्या अब आप ये बता हैं कि आप क्या समझते हैं कि एनरो के लिए जो इतना बड़ा जलसे जलूस हुए कहने एक तरह का बड़ा प्राइम मिनिस्टर साब तश्रीव ले गए और बहुत कुछ देखने में आया और फिर बात वहीं कि वहीं खतम हो गई क पर अस्तसना पर बात शीरू हो गई और इस पर भी लगता है कि बता नहीं कितने एक साल और लग जाएगा जब तक यह हकूमत का वक्त भी खतर हो जाएगा तो आप यह बताएं कि यह क्या से लग होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए देखिए मैं कुछ नरो या मैमो है जैसे कि आपको बताया में शर्रफ की कौवर्मिट में 2007 में अकुबा यह सारी कहानी उन्होंने इट थाउजन प्लस लोगों उन्होंने इस चीज के साथ डिफेंड कर दिया जो के क्रिमिनल थे जिन्होंने तावान बहुत बड़े बड़े इसमें क्राइम है अब उन तम इन्सान है जो के हमारे कंट्री के प्रेजिडेंट है अब उन 7,099 की तरफ जाने के लिए यह जरूरी है कि हम सबसे पहले जो हैड अफ इस्टेट जो के आर्मी के भी कमांडर है उनका पहले इसाब कर ले जब हम उनकी तरफ आ जाएंगे उनके तमाम वो जो अब एक एक च कि जी गौवर्मनेट लेटर लिखते हैं स्विटसर लेंड को वो कह रहे हैं अब इतजास एसन साब मेरे फाजल जैसा कि मेरा पर बाइपर फेशनलोय हूँ तो एस एसन साब ने आगो इसको टेक अप का लिया कि इसको कि जी इस पे इस तसना हासिल है दुनिया में कहीं भी प्रेजिडेंट साब को इंकलूडिंग जो फॉर दूसरे लोग हैं गुवर्नर्स सूबा जो प्रोविंस के अब मैं यह कहना चाहूँगा कि जो डिसीन दिया है सुप्रीम कोट ने उसको गौर से क्यों नहीं पड़ते हैं अब पिछले दिन और बलके कली रम्दे जिस्ट तू फॉर्टी एट की इस्तस्ना सिर्फ और सिर्फ सिवल क्रीमिनल केसिस पे हैं इन पांच लोगों को सीवल पे नहीं हैं और जब एटार्नी जरनल कयूम साब ने एप्लीकेशन जो वो लैटर पहले लिखा था वहां से सारा रेकॉर्ड लेने के लिए वापस लिया उन्ह तो उसको हम ले रहे हैं वापस मतलब वो उस वक्तिया टार्नी चैनल है जिन पे बाद में कोड ने ये भी खा के इन पे मुकदमा चलाया दे है जो कि उन्हेंने गवर्मेंट के सरा सर अगेंस काम किया है जो कि लॉग के अगेंस्ट है तो उस सूरत हाल में जब हम अपने है अगेंस्ट का इतसाब नहीं कर सकते हैं तो 7,099 लोग आप उनको कैसे टाच कर सकते हैं वो मुक्तले पॉर्टी से हैं वो वहां पे उनका भी असर रसूप है पर आप से दोबारा इस पर बात करते हैं जी हलो अच्छा अब टी वी किवाज हलकी कर लें ताके हम बात कर सकें यह कह रहे हैं कि 799 जो लोग हैं जी जी आठजार चले एक एक वो जो मैंने बाते की वही है यह वही कह रहे हैं बिलकुल के 248 क्रिमिनल प्रसीडिंग पर तो फिर यह रम्दे साहब ने तो बातें मुभम की ना तर्मियान में कि शियना इम्यूनिटी इसली निए उसे क्लेम करनी पड़ी तो है क्रिम्नल ये तो मेरी बात को सेकिंड कर रहे है और ये फिर वकील हो के सफदर साब मैं बड़े एतराम से कहता हूँ मेरे भाई बड़ी मासूमियस से एन एरो कह रहे है NRO ही नहीं जब मैंने का Can he say that NRO still exist अगर exist करता तो वो 120 days में वो जो President का होता है Ordinis वो एप्रूव होना होता है वो तो हुए ही नहीं तो NRO खतम होगी ना वो बात ही खतम होगी आप सिरफ cases की बात करें NRO एक term रह गी है जो अच्छी या बूरी थी वो खतम होगी उस term को क्यों हम यूज करते हैं हम एक case की बात कर लेते हैं जरदारी साब क्या को सो साल के लिए सतर बने एक डेटर साल रहा गया ना उसके बाद उन्हें वोट आउट कर दे या अभी कर दे टू थर्ड मिजर्टी ये पीटी आई जो कह रही है हम तो सुनामी आगे ना जो भी अभी सरगोता में इनका सुनामी खुल खुला के रहा गया पता लगी है लेकिन जरदारी साब जो है वो अभी फिलाल अगले election के लिए भी तो वोरा हक है ना हमारा हक है वो तो हारना जीता दूबात की बात है हम election लड़ेंगे वो तो हमारा हक है अब मेमोगेर पे आते हैं क्यों कहना रोपे हमने पहले हाफ में काफी बात की थी मेमोगेर जो है वो अब इस नहिच पे आगे है कि जो गवा है उसको पहुंचने नहीं दे रहे है और उसकी रुकावट हर किसम की रुकावट हकूमत डाल रही है कि वो पहुंचे ही ना और फिर बात आगे बढ़े ही ना तो आप क्या समझते हैं कि यह मसला कैसे हल होगा क्योंकि यह भी बहुत इंपॉर्टन मसला है देखिये पहले तो यह कोई एक बंदे को स्थिक्यूरिटी परवाइड करना कॉममेट के लिए कोई बड़ा इस्यू नहीं है पिकेन इजीली डुट और यह एक मैज जो में जो जड़ है वहां तक पहुंचने से रोखने की कोशिश की जा रही है यह बहुत ही डेलीकेट दोनों इस्यूज हमें बहुत भी केरफू लोग के बात करना पड़ती है क्योंकि इसमें हमारे मुल्की टोटल सेक्यूरिटी इंटरस्ट इंवाल्व है लेकिन मजबूरी है कुछ हम बोलने के सिवा और कुछ कर ही नहीं सकते इस वक्त जो सेच्यूएशन है सेच्यूएशन यह है कि उसको उनको यहां पे लाने के लिए कोई इतना बड़ा इशू नहीं है ठीक है उन्हें अगर वो कह रहे हैं कि हमें फोजी जो सिक्यूरिटी दी जाए ठीक है अगर वो भी नहीं दे सकते तो थरड़ आप्शन अवेलेबल है दबई में कहीं और किसी कंट्री में अपना कमिशन जाकर बिठाकर वहां पर हो जो टेक आप कर सकते हैं उसके लिए उन्हें बस अप्रोल चाहिए तो इसको आगे बढ़ा ले लेकिन इसको किसी नहीं किसी साइड पर अब जाना चाहिए इसमें पूरी एक बहुत बड़ा आपकी आई एसाई सब इतने बड़े इंस्टूशन जो आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं इंज खराब हो रहा है जी बात कीजिए टीवी के वाद सल्की कर लीजे बात कीजिए जी जी एलो आप टेलिवीजन देख लेए या फिर आप बात कर लें प्लीज जी मैं रगसाब यहां पर कुछ एड़ करूंगा नेक्स कॉलर से बात कर लेते हैं जी हलो अलेकम डग साब जी वालेकुम असलाम सहती थी जो उनकी आसिफ जदाई से ज्यादा वो उनकी ज्यादा उनकी हिस्टरी को जानती है तो प्लीज उनको लाके उनका इंटरिव्यू सुनिए कि वो क्या कहती है आसिफ जदाई के बारे में अरी बेनिजी को मुझे तो यह नहीं समझा जाते है जब यह कहती है कि हमा करवाया गया है, हमारे लीडरों को कतल करवाया गया है 2017 Ghelic का प्पी झाल का तर्क हम जो कुछ भी ए तो उसको पाकेसार नहीं आने दिया जाएगा, क्योंकिंगे ह्कूमत की सारी सचायां सामने आ जाती, इसको तो गुवर्नर हॉस में रखा गया है, यह क्या उसका नाम में हकानी, हकानी को अप जजबात हमारे इतनी हो जाते हैं कि बात भी नहीं होती हमसे सही तरा, उसको गु काफटर के लिए दिया जाएगा उसको अब मुझे बिताएं जो किस तरह कहते हैं किस तरह कह सकते हैं